नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे बुलेट ट्रेन को लेकर। अब बिहार के लोगों को भी बुलेट ट्रेन की सौगात बहुत ही जल्द मिलने वाली है। आपको बता दें कि बनारस से दिल्ली के बाद अब कोलकाता तक बुलेट ट्रेन की सेवा शुरू होने की मंजूरी मिल गई है। अब वाराणसी से मड़ुआडीह से कोलकाता के हावड़ा तक बुलेट ट्रेन चलाने के लिए अलग हाई स्पीड रेल कॉरिडोर का निर्माण होगा। इस कॉरिडोर के निर्माण को लेकर सर्वे का कार्य Messrs Gobesia geo science private limited को दिया गया है, जो सर्वे का काम बहुत ही जल्द शुरू कर देगी। प्रस्तावित रूट पर सुविधाओं की जानकारी देने के लिए पूर्वोत्तर रेलवे वाराणसी मंडल के नोडल अधिकारी नियुक्त किए गए हैं, जो सर्वे कंपनी से जुड़कर कॉरिडोर के लिए कार्य करेंगे। कॉरिडोर निर्माण के लिए नोडल अधिकारी की नियुक्ति के लिए national highway speed rail corporation limited यानी कि एनएचसीआरसीएल के मुख्य परियोजना प्रबंधक पुनीत अग्रवाल ने पूर्वोत्तर रेलवे वाराणसी मंडल के डीआरएम विजय कुमार पंजियार को पत्र लिखा था, जिसके आदेश एडीआरएम इंफ्रा के प्रवीण कुमार को नोडल अफसर की जिम्मेदारी दी गई है। आपको बता दें कि national high speed rail corporation सरकार के अनुबंधित संस्था है, जो कि देश में हाई स्पीड रेल कॉरिडोर का निर्माण व प्रबंधन कर रही है। यह संस्था 508 किलोमीटर लंबा Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor निर्माण में लगी हुई है। आपको बता दें कि रेल मंत्रालय देश के कई अन्य क्षेत्रों में हाई स्पीड कॉरिडोर निर्माण पर विचार कर रही है। इसके लिए देश में सात कॉरिडोर का चयन किया गया है। इसमें से एक कॉरिडोर वाराणसी से पटना होते हुए कोलकाता से हावड़ा तक के लिए हाई स्पीड कॉरिडोर है, जो कि 760 किलोमीटर लंबा है। इस कॉरिडोर में एक्सप्रेसवे और हाईवे के समानांतर कॉरिडोर का निर्माण प्राथमिकता में होगा, जो कि वाराणसी के साथ बक्सर, पटना, बोधगया, बरही, धनबाद, आसनसोल, दुर्गापुर, वर्धमान और हावड़ा को जोड़ेगा। इस कॉरिडोर में अभी लोकेशन का निर्धारण नहीं किया गया है, लेकिन कॉरिडोर का एक संभावित रूप प्लान कर अध्ययन कर उसे अंतिम रूप दिया जाएगा। इसके आधार पर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनेगी। इस कॉरिडोर में अगर कोई जन सुविधा है जिन्हें निर्माण में नुकसान हो सकता है, इसकी जानकारी साझा करने के लिए भी पूर्वोत्तर रेलवे वाराणसी मंडल के नोडल अधिकारी की नियुक्ति की गई है। इधर सर्वे को लेकर जो जानकारी साझा की गई है उसमें बताया गया है कि हेलीकॉप्टर से लेजर युक्त उपकरण के साथ तकनीक के माध्यम से सर्वे किया जाएगा। इससे पहले Mumbai Ahmedabad high speed rail corridor में लिडार तकनीक के सफलतापूर्वक इस्तेमाल के बाद इसका उपयोग इस रूट में किया जा रहा है। इस तकनीक से उच्च गुणवत्ता वाले डाटा कम समय में डिजिटली मिल सकेंगे। इस कॉरिडोर की संभावित लंबाई 800 किलोमीटर तय की गई है। New Delhi Varanasi high speed rail corridor से दिल्ली एनसीआर, आगरा, मथुरा, लखनऊ, इटावा, रायबरेली, प्रयागराज, वाराणसी, भदोही और अयोध्या जैसे शहर जुड़ेंगे। लिडार सर्वे का प्रथम चरण पूरा हो चुका है। वाराणसी के जिन गांवों से कॉरिडोर गुजरेगा वो चिन्हित किए जा चुके हैं। तो ये थी जानकारी बुलेट ट्रेन को लेकर, जो कि अब पटना से होकर कलकत्ता यानी कि हावड़ा जाएगी। यह रूट सात प्रस्तावित कॉरिडोरों में से एक कॉरिडोर होगा जो कि वाराणसी से हावड़ा के बीच जाएगी। यह पटना से होते हुए जाएगी। तो यह बिहार के लिए एक अहम जानकारी है। बिहार के लिए खुशी की बात है कि बिहार से होकर एक हाई स्पीड रेल, जिसे हम बुलेट ट्रेन कहते हैं, वो गुजरेगी। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।